नमस्कार, मैं जनवक्ता शिवम गौतम। बड़ी खबर आ रही है uttar pradesh की राजधानी Lucknow से, जहां पर घंटाघर के पास तमाम महिलाएं सीए के विरोध में 27 जनवरी से एक धरने के नाम पर बहुत बड़ा प्रपंच, बहुत बड़ी नौटंकी कर रही थी और आज उसको लेकर uttar pradesh पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की। दरअसल इन महिलाओं से बार बार कहा जा रहा था कि आप यहाँ से हट जाइए, ये रास्ता रुक रहा है, ट्रैफिक की परेशानी हो रही है और कोरोना की वजह से देश पहले ही परेशान है। uttar pradesh में भी कोरोना को महामारी घोषित किया जा चुका है। तमाम स्कूल कॉलेज को 22 तारीख तक के लिए बंद कर दिया है। इसीलिए पुलिस का ये कहना था कि ज़्यादातर लोग एक जगह इकट्ठे होंगे तो इससे कोरोना का भय बढ़ सकता है, उसकी बीमारी फैल सकती है। इसलिए आप लोगों से कहा जाता है कि ये तंबू डेरे यहाँ से हटाइए और प्रदर्शन करना है तो नॉर्मल दो चार बीस आदमी प्रदर्शन कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से अनावश्यक तौर पर लोगों को यहाँ नहीं रहना चाहिए। जिसके बाद ये जो महिलाएं थीं जो अपने आप को संविधान के नाम पर इकट्ठा होने का दावा कर रही थी, इन्होंने पुलिस से बदसलूकी शुरू कर दी। उसके बाद महिला पुलिस को बल प्रयोग करना पड़ा और उस बल प्रयोग के बाद वहाँ से तंबू डेरों को, जो तंबू और तमाम तरीके के साजो सामान इन्होंने लगा दिए थे, उसको हटा दिया गया पुलिस के द्वारा। लेकिन उसके बाद इन महिलाओं ने असली खेल और असली प्रपंच शुरू किया। ये अपने अपने वीडियो बनाने लगी और तीन बुजुर्ग महिलाओं को इन्होंने सड़कों पर लिटा दिया। दरअसल लिटा दिया हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि उससे पहले दावे ये किए जा रहे थे तमाम छोटे छोटे वीडियो बना के कि ये महिलाएं पुलिस की पिटाई से बेहोश हो गई हैं। लेकिन एक बड़ा वीडियो सामने आया जिसमें कुछ महिलाएं पहले पुलिस के खिलाफ आज़ादी के नारे लगा रही हैं, हमें चाहिए आज़ादी, देश से आज़ादी, इससे आज़ादी, उससे आज़ादी, सीए से आज़ादी, एनआरसी से आज़ादी, इस तरीके के नारे लगाने वाली ये महिलाएं जब पुलिस उनसे थोड़ा सा दूर चली जाती है, उनसे ये कह के कि शांत होके सही तरीके से वो करो, पब्लिक को परेशान मत करो। उसके बाद ये महिलाएं, उन जो तीन महिलाएं ज़मीन पर पड़ी हुई थी, उनसे आकर कहती हैं कि अब उठ जाओ, अब तो पुलिस चली गई है, अब घबराने की बात नहीं है, अब बैठ जाओ। यानी कि ये जो महिलाएं पड़ी हुई थी, जिनको कुछ वीडियोज़ में ये दिखाया गया था कि पुलिस से ये पिटने की वजह से बेहोश हो गई है, ऐसा कुछ नहीं हुआ था, ये कोई बेहोश नहीं हुआ था, लेकिन उन्होंने ड्रामा किया था और वो ड्रामा उस वीडियो में स्पष्ट तौर पर सुनाई दे रहा है कि वो कहती है कि चलो चलो इस वीडियो को वायरल करो और वीडियो बनाओ और जल्दी उठ जाओ, पुलिस चली गई है, अब इन्हें बताओ। और उसमें तीन महिलाएं ये कहती हुई बताई जा रही हैं कि पुलिस ने हमें मारा है, जबकि पुलिस ने केवल वहां पर जो चांदनी वगैरह उन्होंने तिरपाल वगैरह लगा रखे थे, सड़क को रोकने के तमाम प्रबंध किए हुए थे, उनको महिला पुलिस ने हटाया। और उसके बाद कई वीडियो में उन्होंने ये आरोप लगाने की कोशिश की कि पुरुषों पुरुष पुलिस ने भी उनको पीटा है, जबकि ऐसा कुछ नहीं हुआ था। यानी कि सीधे तौर पर जो ड्रामा दिल्ली में अब तक होता रहा था, जो शाहीन बाग़ में हुआ, वही करने की कोशिश Lucknow में की गई, लेकिन uttar pradesh पुलिस की सजगता की वजह से ये उनका ड्रामा पूरी तरह से फेल हो गया। सजगता इसलिए क्योंकि uttar pradesh पुलिस को पहले ही पता था कि ये महिलाएं हैं और अगर पुरुष पुलिस वहाँ पर जाएगी, पुलिस पुलिस अधिकारी वहाँ जाएंगे तो निश्चित तौर पर ये और ज़्यादा ड्रामा करेंगे और उल्टे सीधे आरोप लगाएंगे। इसीलिए महिलाओं की टुकड़ी को वहाँ भेजा गया। उसके बावजूद इन लोगों ने कई फेक वीडियो बनाकर ये दिखाने की कोशिश की कि पुरुषों की पुलिस ने महिलाओं को गलत तरीके से छूने की कोशिश की है, लेकिन उसकी सच्चाई भी उन वीडियो में सामने आ गई कि किस तरीके से महिला पुलिस ही इनको हटा रही थी और महिला पुलिस से ये किस तरीके से उलझ रही थी, आज़ादी के नारे लगा रही थी। और निश्चित तौर पर जिस बात को भारत का संविधान ने भारत सरकार को जिस बात की ताकत दी है, उसी के आधार पर प्रधानमंत्री Modi ने एक कानून बनाया था जिससे कि भारत में आने वाले अल्पसंख्यक जो शरणार्थी हैं दूसरे देशों के, उनको राहत मिल सके। उसके खिलाफ ये अफवाहों के आधार पर विरोध हो रहा है जो कि शाहीन बाग़ से शुरू हुआ था। लेकिन इन्हें उम्मीद थी कि Lucknow में भी आसानी से ये एक पार्क को कब्जाने की कोशिश की गई थी, जिसको uttar pradesh पुलिस ने वहाँ से हटा दिया था। उसके बाद ये महिलाएं घंटाघर पर आ गई और घंटाघर पर आकर ये 10-20 करके वहाँ बैठने लगी। लेकिन जब से ये वुहान वायरस यानी कि कोरोना वायरस की खबर आई है, इन्हें पता है कि अगर ये ज़्यादा बैठेंगी तो निश्चित तौर पर मीडिया इनको बार-बार दिखाएगा और ऐसा ही होने की कोशिश हो रही है, जिसकी वजह से आज वहाँ काफ़ी संख्या में महिलाएं थीं जिनको महिला पुलिस ने बड़ी आसानी से वहाँ से हटाने का काम किया, जिसको लेकर इन्होंने फिर झूठे वीडियो बनाए और तमाम वीडियो में ये महिलाएं ये कहती हुई सुनाई दी कि इसको वायरल करना है। और उसमें एक और बड़ी चीज़ सामने आई कि महिलाओं के बेस में वहाँ पर जो किन्नर होते हैं, किन्नर भी बुरके में थे, उनकी आवाज़ से साफ पता चल रहा है कि वो किन्नर हैं और महिला बनाकर उन्हें वहाँ पर बिठा दिया गया है, उससे पैसे दिए गए हैं और इसकी वजह से ये ड्रामा किया जा रहा है कि लोगों को ये लगे कि महिलाएं वहाँ बैठी है। लेकिन निश्चित तौर पर अब एक और इसका पहलू सामने आया कि पहले वहाँ बुजुर्गों को, बुजुर्ग महिलाओं को बिठाया गया था, उसके बाद अब किन्नरों को भी वहाँ दिहाड़ी पर बिठाने की कोशिश की जा रही है। और इसी धरने में मुनव्वर राणा की दो बेटियाँ भी शामिल होती रही हैं, वो भी वहाँ ऑर्गेनाइजर के रूप में है। तो निश्चित तौर पर यह पूरा का पूरा वामपंथी और जिहादी गठजोड़ के साथ साथ ये जो चल रहा है उसको uttar pradesh पुलिस ने शाहीन बाग़ बनने से बार बार रोका है। और वही कोशिश आज uttar pradesh पुलिस ने की थी कि शाहीन बाग़ की तर्ज पर यहाँ भी ये जो ड्रामा किया जा रहा है उसको सीमित किया जाए, रास्ते से इनको हटाया जाए और रास्ता जो इन्होंने रोका हुआ है उसको खोला जाए, जिसमें काफ़ी हद तक uttar pradesh पुलिस कामयाब भी हुई। दूसरी खबर uttar pradesh से ही है। uttar pradesh में जिस तरीके से सत्तावन लोगों के पोस्टर लगे थे, उन पोस्टर के बाद इलाहाबाद हाई कोर्ट की एक बेंच ने, जिसमें मुख्य न्यायाधीश भी शामिल थे, सुमोटो नोटिस लिया और उसके बाद उन पोस्टर को हटाने की बात की। मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा, लेकिन अब उसी मामले में uttar pradesh की जो स्थानीय प्रशासन है उसने तेरह लोगों को नया नोटिस भेज दिया है, जिसमें उन लोगों से कहा गया है कि अब उन्हें वो जुर्माना भरना पड़ेगा। साथ ही साथ दस प्रतिशत उनके ऊपर पेनल्टी भी लगाई गई है, जिसके अनुसार अब इन तेरह लोगों को दो लाख तिरासी हज़ार रुपये का जुर्माना देना है और अगर ऐसा वो नहीं करते हैं एक सप्ताह के भीतर तो निश्चित तौर पर उन्हें जेल में डाला जाएगा, उनकी संपत्तियां भी कुर्क की जाएंगी। इसको लेकर तमाम जो लोग पहले भी बात कर रहे थे सत्तावन लोगों के खिलाफ नोटिस होने के बाद में अब फिर से उन्होंने विक्टिम कार्ड खेलना शुरू कर दिया है और ये कहना शुरू कर दिया है कि जब हाई कोर्ट ये कह चुका है कि ये पोस्टर हटाए जाने चाहिए तो फिर ये कैसे हो सकता है, जबकि वो लोग भूल गए हैं कि uttar pradesh सरकार इसी मामले में एक नया अध्यादेश जारी कर चुकी है और वो अध्यादेश अभी कानून बन चुका है। उसके तहत कोई भी व्यक्ति अगर प्राइवेट या पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाता है उसका आकलन होगा और उस आकलन के बाद उसी से वो राशि वसूली जाएगी और अगर वो ऐसा नहीं करता है तो निश्चित तौर पर उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई भी होगी, उसकी संपत्तियां भी कुर्क होंगी और उस व्यक्ति को जेल में भी डाला जाएगा। साथ ही साथ उसकी कहीं भी अपील भी नहीं हो सकती है। निश्चित तौर पर ऐसा करके uttar pradesh सरकार ने उन लोगों के तमाम रास्तों को बंद कर दिया है जो दंगे फसाद करके प्रदर्शनों के नाम पर चोरी लूट से लेकर आगजनी तक की घटनाएं करते थे और साफ बच जाया करते थे, क्योंकि उन्हें तमाम जो विपक्षी पार्टियां हैं उनका संरक्षण प्राप्त होता था। लेकिन अब ये स्थिति बदल चुकी है। दूसरी तरफ इसी मामले में कल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है, लेकिन उससे पहले जिस तरीके से हमने आपको बताया था कि कानपुर में इस बात का असर भी हुआ और छः लोगों ने अस्सी हज़ार रुपये जमा किए थे। अब उन लोगों को भी जो बाकी बचे हुए हैं पुलिस ने और प्रशासन ने नोटिस इशू कर दिया और उन्होंने बता दिया है कि या तो हफ्ते के भीतर पैसा जमा करो, नहीं तो तुम्हारी जो संपत्तियां हैं उसको कुर्क करके उसको बेच करके ये वसूली की जाएगी। क्योंकि अब uttar pradesh में खासकर कोई भी दंगाई जो दंगे में सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाता है या प्राइवेट प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाता है वो आसानी से बच नहीं पाएगा, उसको उसकी भरपाई करनी पड़ेगी। और आगे इसी से सबक लेते हुए तमाम दंगाइयों को ये ध्यान रखना पड़ेगा, अगर गलती से भी उन्होंने ये अपराध किया तो इससे बच पाना नामुमकिन ही नहीं बल्कि पूरी तरह मुश्किल भी है। और इसीलिए ये खलबली अब uttar pradesh से लेकर दिल्ली तक मची हुई है, जहाँ उनके तमाम संरक्षक उनकी वकालत करने वाले लोग बैठे हैं, लेकिन अब उन लोगों के स्वर भी सुनाई नहीं दे रहे क्योंकि उन्हें पता है कि इसमें जो नया कानून बना है uttar pradesh के अंदर उसमें स्पष्ट किया गया है कि केवल दंगे करने वाले ही नहीं, आगजनी और तोड़फोड़ करने वाले ही दोषी नहीं माने जाएंगे, बल्कि जो लोग इन्हें उकसाते हैं, जो अपने भाषणों से इन्हें बरगलाने की कोशिश करते हैं, उनके ऊपर भी इसका असर पड़ेगा, उन्हें भी इसका जुर्माना और हर्जाना भरना पड़ेगा। निश्चित तौर पर एस आर दारापुरी का नाम भी इसीलिए उन सत्तावन लोगों की लिस्ट में आया था, क्योंकि एस आर दारापुरी ने हालांकि खुद तो आग नहीं लगाई थी, उन्हें तोड़फोड़ की थी जैसा उन्होंने दावा किया, पर उन्होंने ये ज़रूर स्वीकार किया और इसके वीडियो भी सामने आए थे कि उसने लोगों को भड़काने का काम किया था। और इसी कड़ी में सोनिया गांधी जैसे लोग भी थे, इसी कड़ी में राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा जैसे भी लोग थे, अखिलेश यादव जैसे लोग भी थे। तो निश्चित तौर पर अब ऐसे लोगों के खिलाफ भी पुलिस कार्रवाई कर सकती है। इसका आधार अब उस ऑर्डिनेंस में पुलिस को मिल चुका है। तो सीधे तौर पर शाहीन बाग हो या दूसरे दिल्ली के दंगे हो, उनकी पुनरावृत्ति करने की जो लोग uttar pradesh में कोशिश करने का प्लान बना रहे थे, उन लोगों को बहुत बड़ा झटका लगा है, क्योंकि शाहीन बाग की तर्ज पर बनाया गया घंटाघर का पूरा का पूरा ड्रामा आज पुलिस ने उसको तहस नहस कर दिया। वहाँ जो टेंट लगाए गए थे, जो ड्रामे किए गए थे, तमाम जो सरकार के खिलाफ गतिविधियाँ चल रही थी उनको हटा दिया गया। और उसके अलावा जो लोग दंगों में शामिल रहे हैं उनको स्पष्ट तौर पर अब हफ्ते भर का टाइम मिला है, या तो जुर्माना प्लस दस परसेंट पेनल्टी जमा करो, नहीं तो जेल जाने की तैयारी करो और अपनी संपत्तियों के भी कुर्क होने का इंतजार करो। निश्चित तौर पर ऐसा होने के बाद में अब इन लोगों में जो दंगे कराने का काम करते हैं, जो दंगे के लिए फंडिंग करते हैं, उनके अंदर भी खलबली है, क्योंकि जो लोग अभी जिनको नोटिस जारी हुआ है, जिनके नाम ओसामा सिद्दीकी, मोहम्मद हासिम, मोहम्मद कलीम, मुख्तार अहमद, मोहम्मद जाकिर, मोहम्मद सलमान, मुबीन बसीम, मोहम्मद सफ़ीउद्दीन, मेहनूर चौधरी और हाफिजुर रहमान है, ये अब उन लोगों के घरों पर जाकर शोर मचा रहे हैं जिन्होंने इन्हें दंगा करने के लिए बुलाया था या उकसाया था, और ये उन्हीं से अब पैसे की मांग कर रहे हैं, जिसको लेकर अब धीरे-धीरे दंगे कराने वाले जो और लोग हैं जो पीछे से काम करते थे, पर्दे के पीछे दंगे कराते थे, उनके भी नाम धीरे-धीरे खुलेंगे। क्योंकि जिस तरीके से ये लोग सामान्य लोगों को सामने लाकर ऐसा उनके कंधे से रखकर बंदूक चलाते हैं, वो बच जाया करते थे। लेकिन अब जब जुर्माने की बात सामने आई है और पुलिस ने अंतिम नोटिस भी जारी कर दिया है, उसके बाद इनके पास बचने का कोई रास्ता नहीं है। इन्हें थोड़ी बहुत उम्मीद थी सुप्रीम कोर्ट से, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के तरफ से जैसा कि कहा गया था कि ऐसा कानून का कोई आधार होना चाहिए जिसके आधार पर पुलिस कार्रवाई कर चुके, तो उस आधार को भी uttar pradesh सरकार ने अब पुलिस को दे दिया है। तो निश्चित तौर पर जो दंगा करते हैं उनके लिए जो कानून बना है Uttar Pradesh private and public property recovery ordinance, वो अब बहुत बड़ा एक मारक अस्त्र साबित होने जा रहा है, एक बहुत बड़ा डिटरेंट साबित होने जा रहा है, जिसका असर आने वाले दिनों में uttar pradesh में स्पष्ट तौर पर देखने को मिलेगा। और कोई भी दंगाई सार्वजनिक संपत्ति या प्राइवेट संपत्ति को नुकसान पहुंचाने से पहले दस बार सोचेगा, और अगर ऐसा नहीं करता है तो उसको उसकी कीमत भी चुकानी पड़ेगी। जय हिंद, जय भारत।